दोस्तों नमस्कार। अडानी को अडानी modi सत्ता ने बनाया और अडानी को कॉरपोरेट मानने की भूल या गलती Rahul Gandhi कर रहे हैं। अडानी के नेटवर्थ में बढ़ोतरी जिस तेजी के साथ हुई, वह दुनिया में किसी की बढ़ोतरी, किसी कॉरपोरेट या किसी शख्स की इतनी तेजी से बढ़ोतरी नहीं हुई। और भारत में भी आजादी के बाद कोई भी घराना रहा हो या कोई शख्स रहा हो, इस तेजी से उसने उड़ान नहीं भरी कि भारत की अपनी खनिज संपदा और भारत के अपने सार्वजनिक निगमों को भी उस शख्स या उस कॉरपोरेट के हाथों में थमाते हुए उसे रईस दर रईस बनाने की स्थिति में भारत सरकार ने ही लाकर खड़ा कर दिया। क्या आप कल्पना कर सकते हैं कि 2014 में जब फॉर्ब्स की लिस्ट आई, उसमें गौतम अडानी का नाम कहां पर था? और वही लिस्ट जब 2022 में दुनिया के लेकर आती है तो दूसरे नंबर पर गौतम अडानी होते हैं। यानी 2014 में भारत के रईसों की लिस्ट में गौतम अडानी का नाम आपको खोजने में मुश्किल होगी, लेकिन 2022 में भारत तो छोड़ दीजिए, दुनिया के रईसों की कतार में दूसरे नंबर पर गौतम अडानी का नाम होगा। और गौतम अडानी के साथ भारत की वह पूरी economy जुड़ी हुई है, जिस economy के आसरे बार-बार यह सवाल है कि इस देश के भीतर में पीएसयू कौड़ियों के मोल कॉरपोरेट को क्यों दिए गए और उसमें भी अडानी ग्रुप को क्यों दिए गए। तमाम क्षेत्रों के लाइसेंस और एनओसी क्यों गौतम अडानी को दिए गए। अडानी ग्रुप के पास इतनी बड़ी तादाद में नेटवर्थ की बढ़ोतरी जिस रफ्तार के साथ हुई, उसमें भारत सरकार और modi सत्ता का योगदान 90% से ज्यादा है। इसी दौर में बैंकों ने भी खुले दिल से रियायत और खुले दिल से कर्ज अडानी ग्रुप को बाखूबी दिया। स्थिति यह भी आती चली गई कि हर नया प्रोजेक्ट अडानी ग्रुप को मिलता और उस प्रोजेक्ट को लेकर बैंक का दरवाजा लोन के लिए अडानी ग्रुप खटखटा देता। जैसे ही दरवाजा खटखटाता, लोन उसके दरवाजे पर आ जाता। और स्थिति यह भी आई कि रिटर्न ऑफ यानी रियायत देते हुए कर्ज माफी की स्थिति में एसबीआई ने भी खूब मदद की। यह सारे डॉक्यूमेंटेड चीजें हैं। और यहीं पर यह सवाल खड़ा होता है कि जिस हिंदुस्तान की economy, जिस भारत की अर्थव्यवस्था के साथ modi सत्ता ने उस शख्स को लेकर खिलवाड़ किया, जिस शख्स के चार्टेड पर बैठकर 2014 में वह देश भर में चुनाव प्रचार कर रहे थे और 2018 से सीधे तौर पर congress या कहें congress के नेता Rahul Gandhi ने अडानी को निशाने पर लेना शुरू किया, उसमें एक बड़ा सवाल यही था कि भारत की economy को तहस नहस करने के लिए जो कॉरपोरेट कल्चर modi सत्ता ने अपनाया वह कितना गैरकानूनी या कितना गलत था। और संदेश बहुत साफ था, जिस दिन सत्ता पलटेगी उस दिन अडानी बख्शे नहीं जाएँगे, उस दिन इस पूरी economy के तार जो जुड़े हुए हैं एक दूसरे के साथ उसको छिन्न-भिन्न मौजूदा सत्ता करेगी अगर इस सत्ता परिवर्तन के बाद वाकई Rahul Gandhi सत्ता में आ जाते हैं तो। लेकिन जरा इस परिस्थिति को समझिए कि जो भी गैर bjp शासित राज्य है वहाँ पर अडानी के तमाम योजनाओं को जगह क्यों मिली और उस जगह को मिलते मिलते सवाल आया साठ हजार करोड़ की डील जो राजस्थान सरकार से हुई, जहाँ के मुख्यमंत्री congress के वरिष्ठ नेता अशोक गहलोत हैं। और सवाल यह उठा कि क्या अशोक गहलोत ने सही किया? एक तरफ Rahul Gandhi अडानी को निशाने पर लेते हैं और दूसरी तरफ उसी अडानी के साथ साठ हजार करोड़ की डील एक योजना को लेकर अशोक गहलोत करते हैं। अगला सवाल उठा कि आखिर Rahul Gandhi ने आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में जब इस बात का जिक्र किया कि हम इस डील के खिलाफ नहीं है, हम तो इस बात का जिक्र करते हैं कि मिस्टर अडानी ने राजस्थान के लिए छह साठ हजार करोड़ के जो इन्वेस्टमेंट का प्रपोजल दिया, क्या मुख्यमंत्री ने उस प्रपोजल को इसलिए रिजेक्ट कर दिया कि वह अलग से उनको कोई सुविधा देते? जी नहीं। जब मुख्यमंत्री ने कोई सुविधा नहीं दी और अपनी लाइन और कानून से हटकर कोई खिलवाड़ राज्य की इकोनॉमिक नीति को लेकर नहीं किया, तो फिर प्रपोजल रिजेक्ट कोई भी सीएम कैसे करेगा? और उन्होंने, Rahul Gandhi ने खुद अपने तौर पर कहा कि मेरी पोजीशन तो दरअसल मोनोपोली के खिलाफ है, मेरा विरोध इस बात का है कि bjp की सरकार दो तीन लोगों को जिस तरीके से हिंदुस्तान के सभी बिजनेस की मोनोपोलिस्ट बना रही है, मैं उसके खिलाफ हूँ। मैं ना बिजनेस के खिलाफ हूँ, ना मैं कॉरपोरेट के खिलाफ हूँ, मैं कंसंट्रेशन ऑफ कैपिटल के खिलाफ हूँ। हमें लगता है Rahul Gandhi ने जो कहा पहले आप उसे सुनिए, तब इस बात का जिक्र होगा। यह रास्ता भारत की राजनीति को हवा बदलने वाला तो नहीं है।
मेरी पोजीशन मोनोपोली के खिलाफ है। राजस्थान सरकार ने अदानी जी को कोई प्रेफरेंशियल ट्रीटमेंट नहीं दिया है। राजस्थान की सरकार ने अपने पॉलिटिकल पावर को यूज करके अदानी जी की बिजनेस के बिजनेस की मदद नहीं की है।
मेरा विरोध इस बात का है कि bjp की सरकार दो तीन लोगों को हिंदुस्तान के सब बिजनेसेस की मोनोपोलिस्ट बना रही है और इसके मैं खिलाफ हूं। मैं ना बिजनेस के खिलाफ हूं ना कॉर्पोरेट्स के खिलाफ हूं, मैं कंसंट्रेशन ऑफ कैपिटल के खिलाफ हूं। अब देखिए, अगर पूरा का पूरा पॉलिटिकल पावर अनफेयरली दो या तीन व्यक्तियों की मदद करने में लग जाएगा तो इससे हिंदुस्तान का नुकसान होता है। अगर राजस्थान की सरकार ने अदानी जी को गलत तरीके से राजस्थान में बिजनेस दिया तो मैं उसके बिल्कुल खिलाफ हूं, मैं खड़ा हो जाऊंगा। मगर अगर फेयर प्रोसीजर के साथ दिया है, I have no problem.
यानी Rahul Gandhi कह रहे हैं कि अगर फेयर प्रोसेस से सारी डील हुई है तो उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है। असल सवाल यही है कि क्या वाकई अडानी की पहचान कॉरपोरेट के तौर पर है? क्या वाकई इस देश में अडानी के जरिए भारत की economy से खिलवाड़ नहीं किया गया है? और अडानी की जो हैसियत आज की तारीख में है वह modi सत्ता द्वारा अगर बनाई गई है तो इस देश के भीतर में दूसरे कॉरपोरेट राजस्थान की सरकार से कोई भी डील कैसे कर सकते हैं? और दूसरा कोई भी कॉरपोरेट राजस्थान में क्या इन्वेस्टमेंट लेकर आएगा? और इसके समानांतर दूसरा सवाल जुड़ा हुआ है कि जब हर एक नई योजना के साथ बैंक का दरवाजा खटखटाते हुए अडानी ग्रुप को लोन मिलता है और मौजूदा वक्त में उनकी कंपनियों की कतार देखिए तो लोन इस हद तक बढ़ गया है जो दूसरे किसी भी कॉरपोरेट पर नहीं है। दो लाख साठ हजार करोड़ का लोन है। मसलन नवी मुंबई के भीतर जो एयरपोर्ट बनाया गया उसमें बारह हजार करोड़ से ज्यादा का वह लोन लेते हैं और रिटर्न ऑफ एसबीआई कर देता है। ममता बनर्जी के साथ समझौता होता है और वहां के लिए भी उन्हें लोन चाहिए। उन्हें मुंद्रा पोर्ट पर पीवीसी बनानी है, उस योजना को क्रियान्वित करना है तो पंद्रह हजार करोड़ रुपए उन्हें बैंक से लोन चाहिए। यानी इस देश के भीतर में कोई कॉरपोरेट क्या वाकई इसलिए किसी राज्य में जा रहा है जिसका जिक्र Rahul Gandhi कर रहे हैं और जिसका जिक्र अपने तौर पर गहलोत भी कह गए कि दरअसल हमें तो रोजगार चाहिए? तो एक बात जान लीजिए कि कितना रोजगार अडानी ग्रुप ने दिया। अडानी ग्रुप के तहत जो इंप्लॉइज की संख्या है वो तेईस हजार के लगभग है। यानी इतने बड़े ग्रुप में सिर्फ तेईस हजार कर्मचारी काम करते हैं। भारत के भीतर किसी भी एक पब्लिक सेक्टर को उठा लीजिए, अगर उठाना है तो इंडियन ऑयल उठा लीजिए, हिंदुस्तान पेट्रोलियम उठा लीजिए, एलआईसी उठा लीजिए, जो इच्छा है वो उठा लीजिए, उससे एक कंपनी में जो काम करने वाले कर्मचारी हैं उनकी तादाद समूचे अडानी ग्रुप में काम करने वाले कर्मचारियों की तुलना में कहीं ज्यादा है।
तो सवाल रोजगार का नहीं है, सवाल उस economy पर राजनीतिक तौर पर सहमति और असहमति का है। और जब सियासत फिसलती है तो दो तीन सवाल पैदा होते हैं, लेकिन यहां पर एक क्षण के लिए हमें लगता है आपको गहलोत को भी सुनना चाहिए। अशोक गहलोत जो खुले तौर पर यह कहने से नहीं कतरा रहे हैं कि अंबानी हो या अडानी हो और अमित शाह के बेटे जय शाह ही क्यों ना हो, सबका यहां पर welcome है। जो आए, हमें तो इन्वेस्टमेंट चाहिए और हमें तो रोजगार चाहिए। पहले इनकी बात को सुन लीजिए आप।
जिस तरह कल इन्होंने मीडिया में चलाने का प्रयास किया आ, मिस्टर गौतम अडानी को लेके भी, हमें गौतम अडानी हो या कोई भी अडानी हो, अंबानी हो, अडानी हो, अमित शाह के लड़के के नाम जैसा है वो हो, हम सबका स्वागत करें यहाँ पर जो इंडस्ट्री के लोग हैं। हमें तो रोजगार चाहिए, इन्वेस्टमेंट चाहिए। धन्यवाद, बहुत धन्यवाद।
जी तो सुना आपने, अंबानी हो या कोई अडानी हो या फिर अमित शाह के बेटे जय शाह हो, हम सभी का स्वागत करेंगे। यहां पर हमें तो रोजगार चाहिए, इन्वेस्टमेंट चाहिए। इतना बड़ा दिवालियापन congress के भीतर और वह भी किसी मुख्यमंत्री के भीतर, हमें लगता है यहीं से वह समझ congress के भीतर विकसित होनी चाहिए कि आखिर इस देश के भीतर में नरेंद्र modi ने किस तरीके से गुजरात में 2007 के बाद गुजरातियों की फौज को इस देश के भीतर कॉरपोरेट के तौर पर कैसे खड़ा किया। 2007 में वाइब्रेंट गुजरात के साथ उन्होंने 21 गुजरातियों को खड़ा किया। क्या राजस्थान में गहलोत ये काम नहीं कर सकते हैं? क्या ये काम छत्तीसगढ़ में बघेल नहीं कर सकते हैं? या फिर इससे हटकर ममता बनर्जी भी ये काम क्यों नहीं कर पाई? या इससे हटकर इस देश के भीतर में कोई भी गैर bjp शासित राज्य का मुख्यमंत्री क्यों खड़ा नहीं कर पाता है? और मुख्यमंत्री के तौर पर रहते हुए जब नरेंद्र modi ने जापान, चीन और इजराइल के साथ संबंध बनाए और इन्वेस्टमेंट के लिए बाकायदा चीन और जापान के शासनाध्यक्षों को वह गुजरात तक लेकर आ गए, तो यह समझ उनमें 2007 में क्यों विकसित हो गई थी? और प्रधानमंत्री की दौड़ में अगर याद कीजिए 2009 में जब लाल कृष्ण आडवाणी पीएम के दावेदार के तौर पर देश के सामने थे, तब भी तमाम रैलियों में जो गुजरात में रैली होती थी उसमें तय नरेंद्र modi बतौर मुख्यमंत्री करते थे कि प्रधानमंत्री पद के दावेदार आडवाणी कहां कितना बोलेंगे और बोलेंगे कि नहीं बोलेंगे। यानी जिस पूंजी की जरूरत है, जिस कॉरपोरेट की जरूरत है, आने वाले वक्त में जिनके जरिए इस देश के बिजनेस को अपने अनुकूल करना है, इसकी पूरी रणनीति नरेंद्र modi अगर मुख्यमंत्री रहते हुए बना रहे थे तो congress अभी सिर्फ यह कहती है, और Rahul Gandhi सरीखे नेता जो कहते हैं कि हमें कॉरपोरेट और बिजनेस से कोई असर नहीं पड़ता है, वो कोई भी करे, हम तो इसके खिलाफ हैं कि दरअसल जो मोनोपोली हो रही है और इस देश के सारी चीजें अडानी को सौंपी जा रही है और वह भी modi सत्ता सौंप रही है, तो उन्हें अब भी समझ में नहीं आया कि पॉलिटिकल economy का मतलब क्या होता है। वह अब भी नहीं समझ पा रहे हैं कि दरअसल इस देश के पूरे इकोनॉमिक स्ट्रक्चर को तार-तार कैसे किया गया है। हमें लगता है कि राजनीतिक तौर पर congress के भीतर की यह कंगाली परिस्थिति शायद नरेंद्र modi को कहीं हिम्मत देती है और उस कॉरपोरेट को कहीं बढ़ाने की दिशा में ले जाती है जो अपनी पूंजी के आसरे congress शासित राज्यों के साथ भी करोड़ों की डील ये कहकर कर सकता है, इन्वेस्टमेंट करेंगे तो हम ही करेंगे। यानी विकल्प की economy, विकल्प की पॉलिटिक्स और अपने लोगों को खड़ा कर पाने की स्थिति में congress नहीं है। और अगर आप राजनीतिक तौर पर अडानी को निशाने पर लेते हैं, नाम ले लेकर लेते हैं, तो हमें लगता है एक वक्त तो केजरीवाल भी अंबानी का नाम लिया करते थे, उनके बैंक अकाउंट को भाषणों में दिया करते थे, लेकिन आज की तारीख में वो खामोश हैं। यानी इस देश के भीतर में जनता की भावनाओं से क्या खिलवाड़ किया जाता है और राजनीतिक तौर पर अर्थव्यवस्था को आने वाले वक्त में कैसे संभालना है, जब सारी परिस्थिति नाजुक हो चली है और वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ तक भारत को लेकर कह रहा है, तो congress के पास कोई विजन नहीं है और गहलोत जी के पास अपनी कोई economy को संभालने की स्थिति में नहीं है। कहते कहते कह जाते हैं कि जय शाह भी आ जाएं, जय शाह कोई इंडस्ट्री नहीं चलाते हैं, जबकि वह जिस बीसीसीआई से जुड़े हुए हैं उस बीसीसीआई का एक हिस्सा rajasthan cricket control board भी है, जहां पर गहलोत के बेटे हैं। तो क्या अपने बेटे के लिए वेटिंग कर रहे हैं? तब तो आने वाले वक्त में गहलोत भी bjp के साथ खड़े होंगे। तब आने वाले वक्त में भारत की सियासत में सत्ता अगर उसी के पास होगी, इन्वेस्टमेंट अगर उसी सत्ता के पास होगी, कॉरपोरेट अगर उसी सत्ता के पास होगी, तो दूसरे पॉलिटिशियन जो सत्ता को लेकर ही जिंदगी जीते हैं, वो चाहे congress को हो या किसी दूसरी पॉलिटिकल पार्टी की हो, उनको क्या फर्क पड़ेगा, वो bjp के साथ चले जाएंगे। हमें लगता है यहां पर एक स्थिति को और समझिए, यह इसलिए जरूरी है क्योंकि अडानीज की कंपनी में हमने बताया आपको तेईस हजार इंप्लॉइज हैं, लेकिन कंपनियों की परिस्थिति समझिए, उन पर होने वाले कर्ज को समझिए, और तब अगर Rahul Gandhi को फिर भी लगता है कि नहीं नहीं ये कॉरपोरेट है और कॉरपोरेट के खिलाफ हम कहां हैं, बिजनेस के खिलाफ कहां हैं, तो एक मैसेज ये हो सकता है कि आप हमारे लिए भी पॉलिटिकल फंडिंग कीजिए और आने वाले वक्त में हम आपका ख्याल रखेंगे। मैसेज ये भी आ सकता है। लेकिन भारत की economy और भारत की राजनीति अब इसकी इजाजत नहीं देती है, क्योंकि अडानीज ग्रुप अगर डूबता है तो इस देश के कई बैंक एक साथ डूब जाएंगे।
और डूबने का मतलब यह है कि हमें लगता है एक एक चीज जरा परखने की कोशिश कीजिए। 2020-21 में अडानी की किस कंपनी पे कितना कर्ज था और 2021-22 का मतलब यह है कि मार्च 2022 तक उसके ऊपर कितना कर्ज था, यह समझिए। इसके समानांतर शेयर मार्केट से कैसे अडानी की कंपनी को लाभ होता है यह भी समझ लीजिए। अडानी स्पोर्ट 2020-21 में 34,401 करोड़ रुपए का डेब्ट था, जो बढ़कर 45,456 करोड़ हो गया। अडानी ट्रांसमिशन 28,146 करोड़ का कर्ज था, जो बढ़कर 30,399 करोड़ हो गया। अडानी इंटरप्राइजेज सोलह हजार इक्यावन करोड़ का कर्ज था, जो बढ़कर इकतालीस हजार तेईस करोड़ हो गया। अडानी पावर का कर्ज जरूर कुछ कम हुआ, बावन हजार करोड़ से घटकर यह पचास हजार करोड़ पर आया, लेकिन कर्ज है। अडानीज ग्रीन तेईस हजार आठ सौ चौहत्तर करोड़ का कर्ज बढ़कर बावन हजार एक सौ अट्ठासी करोड़ हो गया। अडानी गैस चार सौ अट्ठासी करोड़ रुपए का कर्ज 2020-21 में और 2021-22 में यह बढ़कर एक हजार निन्यानवे करोड़ का हो गया, यानी एक लाख पचपन हजार चार सौ तिरसठ करोड़ का कर्ज 2020-21 में था, जो 21-22 में बढ़कर दो लाख बीस हजार पांच सौ चौरासी करोड़ हो गया और आज की तारीख में यह बढ़ते बढ़ते दो लाख साठ हजार करोड़ हो गया। लेकिन यही चीजें जब शेयर मार्केट में जाती है, मैसेज जाता है कि यह सरकार के साथ जुड़े हैं। सवाल सिर्फ बैंकों के लोन लेकर बैंकों के खत्म और ढहने की स्थिति का नहीं है कि कितने बैंक डूब जाएंगे, समूचा शेयर मार्केट भी डूब जाएगा। क्योंकि देखिए अडानी ग्रीन पर जिसने पैसा लगाया शेयर बाजार के भीतर में 120% का लाभ, अडानी ट्रांसमिशन 125% का लाभ, अडानी इंटरप्राइजेज 114% का लाभ, अडानी पावर 290% का लाभ, अडानी गैस 144% का लाभ, अडानी विल्मर एक सौ तिरपन फीसदी का लाभ। शेयर मार्केट हो, बैंक हो, इन सारी परिस्थितियों में डीएमके ने जो फेयर बीस पर जो सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही थी, तो डीएमके ने एक सबमिशन की, उसने वहां पर जानकारी दी कि दरअसल इस देश के भीतर में 2014 से 2017 पहले तीन साल में अडानी ग्रुप को बहत्तर हजार करोड़ का रिटर्न ऑफ किया गया। यानी देश की सबसे बड़ी कंपनी, दुनिया की सबसे नेटवर्थ वाली कंपनी को भी 2014 से 2017 के बीच में बहत्तर हजार करोड़ का रिटर्न ऑफ किया गया। उसके बाद का कोई डाटा नहीं आ पाया। फाइनेंस मिनिस्ट्री को मनाहट है, आरबीआई को मनाहट है, सामने लेकर ना आए, लेकिन डीएमके ने यह सबमिशन सुप्रीम कोर्ट में किया है। यह भी बताया कि 2017 से 2022 तक सात लाख सत्ताईस हजार करोड़ पब्लिक सेक्टर बैंक ने रिटर्न ऑफ किए हैं जो कॉरपोरेट के हैं।
उस economy में कॉरपोरेट में अडानी को कॉरपोरेट में क्रिएट करके Rahul Gandhi कहें हम कॉरपोरेट के खिलाफ नहीं है, हम बिजनेस के खिलाफ नहीं है, हम तो कॉरपोरेट मोनोपोलाइजेशन के खिलाफ हैं, तो यह इस economy को आप ठीक कैसे करेंगे? गहलोत कहें हमें तो सिर्फ नौकरी से मतलब है, इन्वेस्टमेंट से मतलब है, वो कोई भी कर दे। कमाल की स्थिति है, यानी देश चलाना और संभालना यह समझ अभी भी नहीं आ रहा है। और इस परिस्थिति को अगर नरेंद्र modi मुख्यमंत्री रहते हुए समझ गए और उन्होंने चीजें इस देश के भीतर में क्रिएट कर दी, तो फिर कांग्रेसियों को तो उन्हीं से सीखना चाहिए कि देश ऐसे चलाया जाता है। इसका मतलब बहुत साफ है, क्योंकि इस दौर में जिसका जिक्र बार-बार Rahul Gandhi किसानों का जिक्र जब करते हैं तो यह भी समझिए 2008 से 2019 तक यानी 11 बरस में तीन लाख बारह हजार करोड़ रुपए फार्म लोन के रिटर्न ऑफ किए गए हैं, लेकिन यह 11 साल में किए गए और इससे आधे साल में दुगनी रकम रिटर्न ऑफ इंडस्ट्रीज को की गई। सवाल इस देश के भीतर यह है कि यह कहने से नहीं बचा जा सकता है कि आपके पास कोई इकोनॉमिक मॉडल नहीं है। congress को यह समझना होगा उसका अपना इकोनॉमिक मॉडल क्या कहता है, और अगर इस देश की राजनीतिक हवा को बदलते हुए वह यह सोचकर देख रही है कि अडानी कल उनके साथ खड़े हो जाएं या पॉलिटिकल फंडिंग उनको कर दें, तो यह इंपॉसिबल सी चीज है। गहलोत अगर यह सोचते हैं कि दरअसल इन्वेस्टमेंट कोई भी करे और congress का राग वो ये कहकर गाते रहें कि हम तो नेहरू और गांधीवादी हैं, ये बेवकूफ बनाने की परिस्थिति है। कल आप bjp के साथ जाकर खड़े हो जाइएगा, इस राजनीति का अंत वहां जाकर होता है। और Rahul Gandhi जिन बातों का जिक्र करते हुए कह रहे हैं कि मैं अपने तौर पर मोनोपोलाइजेशन के खिलाफ हूं, उनके शब्दों में इसलिए मौजूदा वक्त में कोई नजर नहीं आता है क्योंकि ना तो मैं बिजनेस के खिलाफ हूं, ना मैं कॉरपोरेट के खिलाफ हूं, मैं कंसंट्रेशन ऑफ कैपिटल के खिलाफ हूं। तो कंसंट्रेशन ऑफ कैपिटल अगर राजनीतिक सत्ता करती है और चंद प्यादों को चुनती है और उन प्यादों को अगर आप कॉरपोरेट के तर्ज पर मान्यता देते हैं, तो इसका मतलब बहुत साफ है कि आपकी सत्ता में भी वो कॉरपोरेट ही रहेंगे। और इस देश की जो संपत्ति लूटी गई और इस परिस्थिति में लाकर देश की economy को खड़ा कर दिया गया, जहां महंगाई है, बेरोजगारी है, भविष्य निधि का पैसा निकालने तक को लोग मजबूर हैं, तो इसका मतलब है कोई अल्टरनेटिव economy की सोच नहीं है। और किसी मुख्यमंत्री के पास अगर अपने स्टेट के भीतर वह कॉरपोरेट को पैदा नहीं कर पाए और अपने तौर पर इंडस्ट्रियलिस्टों को बड़ा ना कर पाए, तो इसका मतलब बहुत साफ है कि वो गवर्नेंस नहीं संभाल रहे हैं। हर कोई अपनी राजनीतिक सत्ता को बचाने के लिए तमाम ताकतवर राजनीतिक सत्ताओं के साथ समझौता कर रहे हैं। इसीलिए अंबानी, अडानी और जयशाह का नाम गहलोत लेते हैं। तो क्या ये एक ऐसी परिस्थिति है जो congress की गले की हड्डी है या congress किसी बड़े खेल को देख रही है? ये एक ऐसी स्थिति है जिसमें कॉरपोरेट के लेकर economy के मद्देनजर congress के पास कोई सोच नहीं है। ये सारे सवाल इसलिए भी महत्वपूर्ण हैं क्योंकि भारत के भीतर जिन सवालों को आप परखते हैं उसमें सोचिए, अडानीस पंजाब में जाकर एफसीआई के पैरेलल में गोडाउन बना लेते हैं। मध्य प्रदेश की सरकार एफसीआई से डील नहीं करती है, अडानीस के गोडाउन्स को लेकर डील करती है। ममता बनर्जी पोर्ट्स को लेकर अडानी से समझौता करती है। खादान को लेकर छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री अडानी से समझौता करते हैं। आदिवासी बेघर हो रहे हैं, जंगल काटे जा रहे हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता है। और राजस्थान में साठ हजार करोड़ की डील भी हो जाती है, क्योंकि इस देश में इन्वेस्टमेंट महत्वपूर्ण है। इस देश के भीतर इन्वेस्टमेंट से रोजगार निकलता है। ये कमाल की सोच है। अगर ऐसी स्थिति होती तो अडानीज ग्रुप को प्रॉफिट में रहना चाहिए था और नेटवर्थ बढ़ने के साथ उसे बैंक से लोन नहीं लेना चाहिए था, वो प्रोडक्ट्स मार्केट में आने चाहिए थे। लेकिन एक के बाद एक कंपनियों को खरीदते हुए राजनीतिक सत्ता की धमक तले जिस economy को डेवलप किया जा रहा है, उसमें अगर हम ना बिजनेस के खिलाफ हैं ना कॉरपोरेट के खिलाफ हैं, यह शब्द अगर Rahul Gandhi कह रहे हैं तो मैसेज बहुत साफ है कि दरअसल इस देश के भीतर में modi economy इस देश को और कंगाल बनाएगी और राजनीतिक तौर पर दिवालियापन congress के भीतर और गहराएगा। सियासी तौर पर यह इसलिए कहने की जरूरत आन पड़ी है क्योंकि अगर आप गरीबों की तादाद इस देश में देखना शुरू करें तो आपको जानकर हैरत आ जाएगी। भारत के भीतर में नीति आयोग की आखिरी रिपोर्ट बतलाती है, भारत में सत्ताईस रुपए बीस पैसे पर बीपीएल का जीवन चलता है और तैंतीस रुपए तैंतीस पैसे पर शहरी जीवन चलता है, ग्रामीण और शहरी, जिसके दायरे में इस देश के भीतर में लगभग 40 करोड़ लोग आते हैं। उसमें से 21 करोड़ उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बिहार, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, असम, झारखंड। यहां जानना चाहते हैं एवरेज गांव में प्रति व्यक्ति की कमाई कितनी है? सिर्फ 22 रुपए। शहर में कितनी कमाई है? सिर्फ 28 रुपए। यह स्थिति है इन देश के भीतर में, यानी इस देश के भीतर में 40 करोड़ लोग नीति आयोग की रिपोर्ट के मुताबिक जिस जिंदगी को जीते हैं, उस जिंदगी में हम कॉरपोरेट की रईसी को देखते हुए उसे अपराध से मुक्त करके यह कहें कि हम बिजनेस के खिलाफ नहीं हैं, हम कॉरपोरेट के खिलाफ नहीं हैं और डेवलपमेंट होगा तो ऐसे ही होगा। ऐसी दौर की राजनीतिक शून्यता और अर्थव्यवस्था को लेकर ना संभालने की परिस्थिति पहले कभी नहीं थी और इसी का लाभ मौजूदा वक्त में modi सत्ता को मिल रहा है, जहां मुद्दे गौण हो जाते हैं और यह सत्ता अपनी उड़ान में हर मुद्दे को नए तरीके से उठाकर उड़ान भरते चले जाती है और लोगों की परेशानी लगातार विकल्प खोजती है और विकल्पहीन राजनीति के भीतर सवाल यही उठता है कि आप अपराधी को भी आने वाले वक्त में अगर ये कहेंगे नहीं नहीं इसके जरिए कुछ लाभ ले लिया जाए, इसे सुधार गृह में ना भेजिए, तो इससे विभत्स स्थिति कुछ हो नहीं सकती है। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।